फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे झारखंड पीजीटी का अर्थशास्त्र विषय का सिलेबस के बारे में। तो दोस्तों, ये सिलेबस उन लोगों के लिए उपयोगी है जो इकोनॉमिक्स से ग्रेजुएशन और पीजी किए हैं और इकोनॉमिक्स का टीचर बनना चाहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, सिलेबस के शुरुआत में क्या है? अर्थव्यवस्था का ढांचा, राष्ट्रीय आय का लेखीकरण। इसके बाद टू में है आर्थिक विकल्प, इकोनॉमिकल चॉइस, उपभोक्ता व्यवहार, उत्पादक व्यवहार और बाजार के रूप। नंबर तीन में है निवेश संबंधी निर्णय तथा आय और रोजगार का निर्धारण, आय वितरण और वृद्धि के समृद्ध आर्थिक प्रतिरूप। उसके बाद चौथे नंबर पर है बैंक व्यवस्था, योजनाबद्ध विकासशील अर्थव्यवस्था के केंद्रीय बैंक व्यवस्था के उद्देश्य और साधन, साख संबंधी नीतियाँ, झारखंड के वाणिज्य बैंकों के क्रियाकलाप। तो ये सब पढ़ना है। उसके बाद है करों के प्रकार और अर्थव्यवस्था के बजटीय और राजकोषीय नीति के उद्देश्य और साधन। उसके बाद नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रशुल्क पद्धति। इसके अंतर्गत है विनिमय दर, अदायगी शोध, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा व बैंक संस्थान। उसके बाद नेक्स्ट है भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थनीति के निदेशक सिद्धांत, नीति निर्देशक सिद्धांत, योजनाबद्ध वृद्धि और वितरण, न्याय गरीबी का उन्मूलन, भारतीय अर्थव्यवस्था का संस्थागत ढांचा, संघीय शासन संरचना, कृषि औद्योगिक क्षेत्र, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र, राष्ट्रीय आय, उसका क्षेत्रीय और क्षेत्रीय वितरण कहाँ कहाँ और कितनी। उसके बाद आगे है कृषि उत्पादन, कृषि नीति, भूमि सुधार, प्रौद्योगिकीय परिवर्तन, औद्योगिक क्षेत्र से सहसंबंध। नौवां है औद्योगिक उत्पादन, औद्योगिक नीति, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र, क्षेत्रीय वितरण, एकाधिकार प्रथा तथा का नियंत्रण और एकाधिकार। दसवां है कृषि उत्पादों और औद्योगिक उत्पादों के मूल्य निर्धारण संबंधी नीतियाँ और अधिप्राप्ति और सार्वजनिक वितरण। उसके बाद आगे है नेक्स्ट है बजट की प्रवृत्तियाँ और राजकोषीय वितरण। बारह में है मुद्रा और साख प्रवृत्तियाँ और नीति, बैंक व्यवस्था और वित्तीय संस्थाएं। तेरहवां है विदेशी व्यापार और अदायगी कोष। चौदहवां है भारतीय योजना उद्देश्य, व्यू रचना, अनुभव और समस्याएं। पंद्रहवां है झारखंड का अर्थव्यवस्था, कृषि और उद्योग के सापेक्षिक स्थान, आर्थिक विकास के मार्ग की रुकावटें, गरीबी एवं बेरोजगारी, भूमि सुधार की प्रगति। तो दोस्तों, ये है इकोनॉमिक्स का सिलेबस झारखंड पीजीटी परीक्षा के लिए। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।